ओम शांति। आज 4 नवंबर 2022। आज की साकार मुरली से बाबा हम बच्चों को गुण सिखाते हैं आज्ञाकारी बनने का। आज्ञाकारी बनना अर्थात परमात्मा के जो श्रीमत है उस श्रीमत पर चलना। परमात्मा की श्रीमत, परमात्मा के डायरेक्शन हम आत्मा के कल्याण के लिए है। परमात्मा हमारा कल्याणकारी पिता है, तो जो भी बात हमें बताते हैं वो हमारे कल्याण के लिए बताते हैं। कोई भी ऐसा काम परमात्मा हमें नहीं देते हैं जो हम नहीं कर सकते हैं। हम जो कर सकते हैं और हमारे भलाई के लिए जो है वही बात वो हमें बताते हैं। और जब हम उस श्रीमत को प्रैक्टिकल में, प्रैक्टिस में लाते हैं, तो आज्ञा पर चलते हैं, तो उससे हमारा कल्याण तो होता ही है और साथ-साथ परमात्मा की दुआएं, आशीर्वाद भी हमें प्राप्त होती है। परमात्मा की शिक्षाओं को जीवन में धारण करने से हमारी उन्नति भी होती है, लेकिन माया ऐसी है जो मन और बुद्धि को भ्रमित कर देती है, परमात्मा की आज्ञा पर चलने नहीं देती है। और जब हम उसकी आज्ञा पर नहीं चलते हैं तो फिर धोखा खाते हैं। परमात्मा की श्रीमत हमें मजबूत बनाती है, हमारे कल्याण के लिए है। इसीलिए हमें उस श्रीमत को अच्छी तरह समझना और प्रैक्टिकल में लाना है। मन और बुद्धि जब एकाग्र होते हैं तभी वो शक्तिशाली बनते हैं। परमात्मा हमें कोई तकलीफ नहीं देते हैं, बहुत सहज कार्य देते हैं। परमात्मा का जो डायरेक्शन, श्रीमत या आज्ञा है वो बहुत सहज है। परमात्मा कहते हैं बस मुझे याद करो और बुद्धि में स्वदर्शन चक्र घुमाओ। अब ये दो सिंपल बातें बाबा ने कही है हमें। ये करने से क्या होता है, मन और बुद्धि एक तो एकाग्र रहते हैं, उसके अंदर हलचल नहीं होती है, स्थिर मन और बुद्धि होने के कारण सही निर्णय ले पाते हैं। स्वदर्शन चक्र बुद्धि में घुमाने से मन के अंदर, बुद्धि के अंदर जो भी व्यर्थ है वो खत्म हो जाता है और हमारे आंतरिक गुण और शक्तियों को हम पहचान कर उन्हें प्रयोग में ला सकते हैं, जिससे हमें सफलता प्राप्त होती है। इसीलिए परमात्मा की आज्ञा हमेशा ही हमारी उन्नति के लिए है। माया विचलित करती है, हलचल में लाती है, भ्रमित भी करती है, लेकिन उसका काम है वो, हमारा काम है फिर से अपने आप को परमात्मा की डायरेक्शन पर चलाना। जितना हम उसकी आज्ञा को मानते जाएंगे, आज्ञा तभी मानी जा सकती है जब हमारा अटूट स्नेह है परमात्मा से, हमें निश्चय है उसके ऊपर कि वो हमारे कल्याण के लिए कह रहा है। जब ये निश्चय होगा तो परमात्मा की हर डायरेक्शन आज्ञा को फॉलो करना सहज हो जाएगा। तो अपने निश्चय को चेक करें, अपने परमात्मा के साथ के स्नेह को चेक करें। जितना स्नेह होगा उतना आज्ञा पर चलना आसान हो जाएगा। आज के दिवस की यही शुभकामना। ओम शांति।